Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो क्या हाल है जी, पढ़ाई की याद आ गई तो चलो शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं Class 6 Geography का सिक्स्थ चैप्टर। देखो देखो सब हमने कलरफुल कर दिया है, फुल ऑफ एनर्जी के साथ इस चैप्टर को भी आज हम खत्म कर देंगे। क्या नाम है चैप्टर का? Major landforms of the earth. Landform क्या होता है भैया? भैया देखो, धरती, लैंड मतलब धरती। धरती कितने तरह की होती है उसको कहेंगे, मतलब जो अलग अलग तरीके की धरती को कहेंगे लैंडफॉर्म, और उसी को हम इस चैप्टर में पढ़ना है। बहुत सिंपल चैप्टर है, मजे से खत्म करेंगे। तीन ही मेन चीजें हैं इस चैप्टर में बस, और कुछ नहीं है जी, ठीक है। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाक से कर लो, क्योंकि मैं तो चैनल को, मैं तो वीडियो शुरू करने जा रहा हूँ, ठीक है, तुम फटाक से कर लो। You must have seen some of the landform feature as shown in the figure below. ये देखो, इस फोटो को देखो, सब सब मैं तुम्हें चिल मार के बताता हूँ होता क्या है। देखो भैया, लैंड है, ठीक है। अब लैंड कितने तरीके का होता है, इधर देखो प्लेन लैंड दिख रहा है एकदम मस्त अपना। ये क्या हो रहा है यार, चल क्यों नहीं रहा? चलो कोई नहीं, चलेगा, इधर चलेगा, ठीक है। तो क्या होता है आपका प्लेन लैंड होता है। कुछ होता है आपका माउंटेन, थोड़ा ऊंचा उठ गया। कुछ प्लेट्यू, प्लेट्यू क्या होता है, थोड़े उठे हुए पर सीधे सीधे एरिया, कहीं लेक, कहीं रिवर, यही सब चीज़ें इन्हीं के बारे में पढ़ना है। कहीं पे स्ट्रेट आइसलैंड यानी कि आइलैंड, बस। तो मेन तीन चीज़ें हैं, क्या है अपनी, प्लेट्यू है, माउंटेन है, प्लेन है। इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा, ठीक है जी। Some part of the lithosphere may be rugged and some flat. कुछ कैसे कुछ कैसे। These landform are a result of two process. अब ये जो लैंडफॉर्म में चेंजेस आ रहे हैं ये दो प्रोसेस की वजह से आ रहे हैं। You will be amazed to know that the ground you are standing is on is slowly moving. भाई ये तो आपको पता ही है कि जिस आप धरती पे खड़े हो बहुत धीरे मूव कर रहा है। अब आप कहोगे हाँ पता है भैया धरती गोल घूम, अरे वो मूव नहीं यार, सुनो एक और मूव होता है। Within the earth, a continuous movement is taking place. The first one is internal process leads to the upliftment and sinking of the earth surface. समझाते हैं आपको। ये अगर आपका अर्थ है तो इसके जो एकदम सेंटर में ना लावा, लावा यानी कि गरम गरम आग का लिक्विड फॉर्म वो भरा हुआ है। अब लिक्विड पे है, लिक्विड तो भाई आपको पता ही कैसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। तो इसी तरह आपका जो लैंड है ना, ये ऊपर नीचे इंटरनल प्रोसेस अर्थ की वजह से ऊपर नीचे, कभी ऊपर, बहुत माइन्यूट, इतना माइन्यूट कि आपको पता ही नहीं चलता, ऐसा होता रहता है। मतलब ये चेंजेस पता कैसे आते हैं कभी कभी कि जो पूरा ऑस्ट्रेलिया है वो 0.006 सेंटीमीटर ऊपर उठ गया, इतना मिनिमल होता है तो हमको पता नहीं चलता। The second external process is the continuous wearing down and rebuilding of the land surface. जैसे कभी कभी क्या होता है कि कहीं पे वो हो गया, वोल्केनो इरप्शन हो गया, तो वो माउंटेन बन गया, तो ये एक्सटर्नल प्रोसेस हो गया, ठीक है। एक इंटरनल एक external. The wearing of the earth surface is called erosion. Wearing मतलब उतर जाना, यानी कि जैसे कि पानी के साथ मिट्टी उतर गई तो वो उसे इरोजन कहते हैं, ठीक है जी। The surface is being lowered by the process of erosion and the rebuilt by the process of deposition. यानी कि ऐसे समझो, ये देखो ड्रॉ कर लेते हैं फटाफट। तो ये क्या है, ये एक सरफेस है, ये पूरा कैसे बना हुआ है, इस पर हमने मिट्टी भर दी खूब सारी, ठीक है, मिट्टी भर दी भर दी भर दी, इतनी मिट्टी इकट्ठा हो गई। अब मैंने इस पर पानी बहाया ज़ोर से, पानी के साथ क्या होगा, मिट्टी उड़ जाएगी ना, मिट्टी सारी क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी और बह, बह जाएगी। तो इसे कहते हैं इरोजन हो जाना। और उसके बाद डिपोजिशन, यानी कि मैं इस पर मिट्टी फेंक रहा हूँ, फेंक रहा हूँ, फेंक रहा हूँ, एक टाइम में मिट्टी इकट्ठा हो जाएगी, इसे कहते हैं डिपोजिशन हो जाना। वेरी सिंपल प्रोसेस यार, बहुत सिंपल है, ठीक है। These two process are carried out by running water, running water से होते हैं, यानी कि अब देखो इस पर पानी आता जा रहा था, पानी में क्या थे, डस्ट पार्टिकल्स थे, उस डस्ट पार्टिकल यहाँ इकट्ठे होते चले गए, उससे डिपोजिशन हो गया। और इन्हीं के अकॉर्डिंग क्या बनते हैं, broadly we can group differently landform depending on the elevation and slope as mountain, plateaus and plain. तो भाई देखो ब्रॉडली बड़े मोटे तौर पर हम जितने भी लैंडफॉर्म्स हैं उनको तीन चीज़ों में बांट सकते हैं, तीन तरीके के माउंटेन्स होते हैं, प्लेट्यू होते हैं और प्लेन्स होते हैं। पहले बात कर लेते हैं माउंटेन्स की। अब mountain is any natural elevation of the earth surface. Elevation यानी कि ऐसे उठाव, ऐसे वाला। तो माउंटेन क्या होता है, धरती ऐसे थी, किसी ने यहाँ से धक्का मारा और ये क्या होगा, ऐसे ऐसे करके पहाड़ बन गया, जैसे ये लड़की बना रही है, ठीक है जी। A mountain is any natural elevation of the earth's surface. The mountain may have small summit and a broad base. It is consider, considerably higher than the surrounding area. Some mountains are even higher than the clouds. कुछ माउंटेन इतने ऊंचे हो जाते हैं कि वो क्लाउड से भी, जैसे कि Mount Everest. In some mountains there are permanently frozen river of ice, they are called glacier. कुछ माउंटेन ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर बर्फ जो होती है रिवर, वो पूरी पूरी क्या होती है, जमी हुई होती है। तो नदी का पानी जब उसके अंदर पूरा फ्रीज हो जाता है उसको हम क्या कहते थे, उन माउंटेन्स को कहते हैं ग्लेशियर, ठीक है जी। There are some mountains you can not see as they are under the sea. और कुछ माउंटेन ऐसे भी होते हैं जो क्या होते हैं, पानी के अंदर बन जाते हैं। Less people live in the mountain areas since the slope are steep, less land and available for farming. जैसे कि टाइटैनिक याद करो, टाइटैनिक में क्या था, पूरा बर्फ का अंदर, मतलब ऐसे नहीं, ये सोचो कि अगर ये लैंड है ना ऊपर इतना सा दिख रहा था, और शिप वालों को लगा ठीक है यार इसको तो ऐसे पेलते हुए चले जाएंगे, पर वो अंदर पता है कुछ इतना बड़ा पहाड़ था जो उन्हें नहीं दिखा, जिसकी वजह से पूरी शिप डूब गई। इन्हें कहते हैं ये खतरनाक ग्लेशियर्स होते हैं। माउंटेन में भी arrange in a line known as range. अब देखो एक माउंटेन, उसके आगे एक माउंटेन, उसके आगे एक माउंटेन, उसके आगे एक माउंटेन। अगर तुम लोग नैनीताल के आसपास गए हो तो तुम्हें पता होगा यार, अगर यहीं यूपी के आसपास के हो तुम लोग तो ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, माउंटेन होते हैं छोटे छोटे, है ना। तो ये माउंटेन जब एक के बाद एक आते हैं तो इनको हम क्या कहते हैं, माउंटेन रेंज। कुछ बड़ी बात नहीं है इसमें, ये तो सिंपल सी बात है। Many mountain system consist of a series of parallel parallel ranges extending over hundred of kilometre. बहुत सारे ऐसे माउंटेन हैं जो हंड्रेड किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबे लंबे होते हैं। The Himalayas, the Alps and the Andes are mountain ranges of Asia. ये कौन सी हैं? एशिया की फेमस फेमस हिमालयाज, एल्प्स और एंड्स, यानी कि इस, इस रेंज में बहुत सारे माउंटेन्स आएंगे।
Ranges of Asia, Europe and South America. Asia की क्या हिमालयाज, यूरोप की एल्प्स है, साउथ अमेरिका की एंडीज है ये। Mountains vary in their heights and shape. Mountain के शेप अलग हो सकते हैं, हाइट्स अलग हो सकती है। There are three type of mountain. Mountain कितने तरीके के होते हैं? एक तो होता है फोल्ड माउंटेन, एक होता है आपका ब्लॉक माउंटेन और एक होता है volcanic mountain. The Himalayas mountain and the Alps are young fold, young मतलब नए, अभी रिसेंटली कुछ ही साल, कुछ मतलब सौ दो सौ, ठीक है, हमारी अर्थ है हजारों, तो इसलिए हम यंग कह रहे हैं। तुम ये मत सोचना कि दो चार साल, ठीक है जी। तो यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं with rugged relief and high conical peaks. Fold mountains कौन से होते हैं अभी हम समझेंगे, फोल्ड माउंटेन्स कैसे काम करते हैं वो, और ये ब्लॉक माउंटेन कैसे काम करते हैं। फोटो देखना चाह रहा हूँ, ये देखो, यहाँ पे इन्होंने फोटो दिया है क्या, बड़े पागल है, कोई नहीं, तो मैं आपको खुद ड्राइंग बना के आपका बड़ा भैया आपको समझा देगा कि फोल्ड माउंटेन कैसे काम करते हैं। देखो जी, फोल्ड माउंटेन कैसे, ये दुनिया ये ज़मीन थी, ठीक है, और ये ज़मीन थी, बीच में कम गैप था, ये दोनों आपस में पास आए पास आए और एक टाइम पे ये आपस में टकरा गए। टकराने की वजह से कुछ ऐसा होगा, धीरे धीरे और पास आए और पास आए और इसकी वजह से कुछ इस तरीके की एक ज़मीन बनती चली जाएगी और एक टाइम पे यही एक बहुत बड़ा पहाड़ बन जाएगा और इसे ही क्या कहते हैं हम, फोल्ड माउंटेन, क्योंकि फोल्ड हो रहे हैं। ब्लॉक माउंटेन और वॉल्केनिक, तीन तरीके के माउंटेन होते हैं। तो हिमालयन माउंटेन का पता चल गया ना, ये कैसे हैं, फोल्ड माउंटेन है। कोनिकल पीक है, यानी कि इनके ऊपर से ऐसे इस तरीके की पीक है, कोन, कोन सॉरी इस तरीके की। The range has considerably worn down due to the process of erosion. अब हो क्या रहा है यार, ये बड़ी बड़ी पीक्स हैं हिमालयाज, इनकी भी एक सीरियस प्रॉब्लम आ गई कि ये इनकी जो पीक है वो घटती जा रही है गर्मी की वजह से, क्योंकि ये सब टॉप पे आइस होती है, आइस पिघल रही है धीरे धीरे, तो जिसकी वजह से इनकी पीक है वो कम होती जा रही है। The Appalachians in North America and the Ural Mountains in Russia have rounded features and low elevation. इनमें क्या है, देखो हिमालय वगैरह थोड़े इस टाइप के हैं और ये जो दोनों हैं ये थोड़े से इस टाइप के हैं, समझ रहे हो ना, शेप का फर्क दिख गया, बस इतना ही। एलिवेशन यानी कि ये वाला ऐसे, ये ज़्यादा एलिवेशन हो गया, ये कम एलिवेशन हो गया, ये बहुत ज़्यादा एलिवेशन हो गया, इसको एलिवेशन कहते हैं। दूसरे तरीके के माउंटेन्स होते हैं भैया ब्लॉक माउंटेन, और ये कैसे होते हैं, created when large areas are broken. अब हुआ क्या, ब्रोक मतलब ये पूरा पहले एक साथ था, फिर इतनी ज़मीन नीचे अंदर टेक्टोनिक प्लेट्स, मतलब अंदर का जो मूवमेंट हो रहा है लावा का, उसकी वजह से इतनी ज़मीन टूट गई, तो ये अंदर ठस गई, तो ये बाहर रह गया, तो ये वाला एरिया जो बाहर रह गया ये क्या कहला गया, एक माउंटेन बन गया। बाकी दुनिया के लिए सबको लगा रहे ये तो ऊंचा है बहुत, ये तो माउंटेन है, तो इसको कहते हैं block mountain. The uplifted blocks are termed as horst, जो ऊपर रह जाते हैं उनको हॉर्स्ट कहते हैं। The lowered blocks are called graben, और जो नीचे चले जाते हैं वो ग्रैबन हो जाते हैं। ग्रैबन ही बाद में नॉर्मल जमीन बन जाती है और हॉर्स्ट पहाड़ कहलाते हैं। The Rhine valley and the Vosges mountain in Europe are example of such mountain, ये एग्जाम्पल है।
ठीक है जी। वॉल्केनिक माउंटेन तीसरा टाइप का क्या हो गया, वॉल्केनिक। ये किससे बनते हैं, वॉल्केनिक एक्टिविटी से। Mount Kilimanjaro in Africa and Mount Fujiyama in Japan. Mount Fuji, तुम्हें डोरेमोन भी याद होगा तो उसमें माउंट फूजी का बड़ा नाम आता था, तो ये वही है जिसका पूरा नाम फूजियामा है। तो ये कैसे वोल्केनिक वो है, वोल्केनिक क्या होता है बताते थे। ये नॉर्मल ज़मीन थी, ठीक है, अंदर लावा था, ये इधर पत्थर है, इधर नॉर्मल आपकी मिट्टी है और नीचे लावा है, ठीक है जी। अब ये लावा थोड़ा थोड़ा बाहर निकलना चाह रहा है, यहाँ से कुछ ज़मीन फूटी, थोड़ा और निकला, थोड़ा और निकला, थोड़ा इतना पास आ गया, तो धीरे धीरे ये लावा ऊपर आएगा, तो इसकी वजह से ये जो पूरी मिट्टी है ना, ये ऊपर ऊपर जाती जाएगी, ऊपर जाती जाएगी, और ऊपर जाती जाएगी, और ऊपर और ऊपर, और लावा भी धीरे धीरे ऊपर आता जाएगा। कभी कभी लावा यहाँ पे भी आ जाता है, ठीक है। लावा की वजह से ये वोल्केनो माउंटेन बन गया है ना। कभी कभी ये लावा फट भी जाता है, बाहर निकल जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, वोल्केनो इरप्ट हो गया। समझ में आ रहा है? वेरी गुड, आ रहा है तुमको, मैं कह रहा हूँ आ रहा है। Mountains are very useful. Mountain are a storehouse of water. Many rivers have their source in the glacier. बहुत सारे ग्लेशियर से ना पानी की नदियां बन जाती हैं। Reservoirs are made and the water is harnessed for the use of people. Water from the mountain is also used for irrigation and generation of hydroelectricity. The water valleys and terraces are ideal for cultivation of crops. Mountain have a rich variety of flora and fauna. The forests provide fuel, fodder. Mountains के बहुत सारे यूज हैं। पहले तो ये स्टोरेज स्टोर हाउस है वाटर का, जो ग्लेशियर वाले हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी जम जाता है और बहुत सारा पानी स्टोर हो जाता है। दूसरा, रिवर वैलीज और टेरेस कल्टीवेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। टेरेस कल्टीवेशन कुछ इस तरीके का होता है जिसमें आप पहाड़ों पे थोड़ी-थोड़ी जगह पे, फिर थोड़ा नीचे, फिर थोड़ा नीचे, इस तरीके की कल्टीवेशन करते हो। वहाँ बहुत, आपने कभी देखा पेड़ों पे कितने सारे पेड़ पौधे जानवर होते हैं, बंदर वंदर, तो इसके लिए वो बहुत अच्छा होता है। तो इसीलिए माउंटेन के बहुत सारे यूजेस होते हैं। ये आप देख सकते हो कि कैसे बनता है एक, क्या आपने बताया था ना वॉल्केनिक माउंटेन कैसे बनता है, मैंने कि धीरे धीरे ये लावा ऊपर ऊपर जाता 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 है, एक टाइम पे ऊपर आता है, इसकी वजह से सारी धरती ऊपर उठ जाती है। अब अगली बात करते हैं प्लेट्यूज की। ये mountains provide an ideal site for tourist. हाँ, माउंटेन बहुत बढ़िया टूरिस्ट के लिए, ये देखो आइस स्कीइंग कर रहा है। प्लेट्यूज, अब प्लेट्यूज क्या होते हैं? अब plateaus an elevated flat land. Elevated मतलब बस उठा हुआ फ्लैट लैंड, बस इस तरीके का, बाकी धरती नीचे रह गई, ये पूरा उठ गया। इसे टेबल लैंड भी कहते हैं, मतलब टेबल ऊंचा हो गया। Standing above the surrounding area. A plateau may have one or more sides with steep slope. The height of plateau often varies from few, few hundred meters. ये भाई माउंटेन से काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं, माउंटेन इतने ऊंचे नहीं होते ये, ठीक है, यही इनमें फ़र्क है। इनकी हाइट बस कुछ हंड्रेड मीटर्स की होती है, दो सौ मीटर तीन सौ मीटर इतने ऊंचे होते हैं। Plateaus like mountain में भी यंग और ओल्ड। माउंटेन की तरह प्लेट्यूज भी कभी यंग हो जाते हैं, कभी ओल्ड, मतलब बहुत पुराने होंगे वो ओल्ड होते हैं, और अभी जो रिसेंट कुछ, कुछ सौ सालों में बने होंगे उनको हम क्या कहते हैं, यंग प्लेट्यूज।
The Deccan plateau in India is one of the oldest plateau. बस इसका आपको नाम याद रखना है, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में यही डेक्कन प्लेट्यू के बारे में क्वेश्चन आते हैं। The East African planet in Kenya, plateau in Kenya, Tanzania and Uganda and the western plateau of the Australia are example of बढ़िया बढ़िया plateau. The Tibetan plateau is the highest plateau in the world, height of 4000 to 6000 metre. ये बहुत ही ज़्यादा ऊंचा है, देखो देखने में पता चल रहा है कि ये किसकी हाइट पहुंच रहा है, बिल्कुल बिल्कुल जो हमारे क्या है माउंटेन्स है उनकी हाइट से भी कहीं ऊंचा चला गया, बट फिर भी ये प्लेट्यू कहा जाता है क्योंकि ये वर्ल्ड का सबसे ऊंचा है। Plateaus are very useful because they are rich in mineral deposits. In plateaus के अंदर बहुत सारे मिनरल, मिनरल यानी कि आपका सोना भी एक मिनरल है, गोल्ड और कोल, ये सारी चीज़ें इनके अंदर मिलती हैं। As a result many of mining areas, mining जो होती है ना, ही-, ख-, हीरे की खदान, सोने की खदान, ये सब इन्हीं में होती है प्लेट्यूज एरिया में। African plateau is famous for gold and diamond mining. In India huge reservoir of iron, coal and manganese are found in Chota Nagpur plateau. Chota Nagpur एक प्लेट्यू है जहाँ पे आयरन, कोल और मैंगनीज की खूब सारी रिजर्व्स मिलते हैं। In the plateau there may be several waterfalls. Plateau में ही आ-, आपने देखा वाटरफॉल जो क्या होता है, पानी ऊपर से गिर रहा होता है बड़ा बढ़िया बढ़िया नीचे, वो हमेशा आपको प्लेट्यू में ही मिलेगा। In India Hundru falls in the Chota Nagpur plateau. Chota Nagpur एक प्लेट्यू है जहाँ पे हुंड्रू फॉल्स नाम से एक वाटरफॉल है। जो सुबर कौन सी है, कौन सी river, Subarnarekha and the Jog falls in Karnataka are example such waterfall of such waterfalls. ठीक है, ये एग्जाम्पल हैं सुबर्णरेखा और Jog falls. The lava plateaus are rich in black soil that are fertile and good for cultivation. Lava plateaus भी होते हैं जो कि रिच होते हैं ब्लैक सॉइल, मतलब वहाँ की ब्लैक सॉइल बहुत ज़्यादा मिलती है। Many plateaus have seen spot, scenic spots, मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल स्पॉट भी होते हैं, सेम माउंटेन वाला चीज़ है भाई, वहाँ पे घूमने भी लोग आ जाते हैं। बात करते हैं प्लेन्स की। प्लेन कुछ नहीं होता, सिंपल जमीन को प्लेन कहते हैं जहां हम रहते हैं। Plains are large stretches of flat land, they are generally not more than 200 metres above mean sea level, मतलब वो 200 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचे नहीं होते। सिंपल धरती को हम क्या कहते हैं, प्लेन कहते हैं। Plain are extremely, some plain are extremely level, एकदम सीधे। अदर्स में बी स्ट्राइट रोलिंग, जैसे कभी थोड़ा ऊंचे नीचे हो सकते हैं, कभी एकदम सीधे भी हो जाते हैं। The rivers flow down the slopes of mountain and erode them, they carry forward the eroded material, they deposit their load. अब होता क्या है, जैसे जैसे आपका माउंटेन से जो इरोजन हो रहा है, यानी कि जो डस्ट पार्टिकल्स बह बह के नीचे आ रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो धीरे धीरे एक जगह पे ऐसे ऐसे इकट्ठे होते जा रहे हैं और यही हमारा लैंड बनता जा रहा है। ठीक है, it is form these deposit that plains are formed. इन्हीं डिपॉजिट की वजह से ये प्लेन फॉर्म बन जाते हैं। Generally plain are very fertile, ये प्लेन जो होते हैं बहुत ज़्यादा फर्टाइल होते हैं, यानी कि फार्मिंग करने के लिए बेस्ट होते हैं, कंस्ट्रक्शन के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, सब चीज़ें यहाँ पे ईजी हो जाता है। एशिया में प्लेन जो मेन बनते हैं गंगा और ब्रह्म-, ब्रह्मपुत्र की वजह से बनते हैं, और चाइना में यांग से। गंगा ब्रह्मपुत्र क्या है, रिवर है, इन्हीं रिवर की वजह से प्लेन बनते हैं, क्योंकि रिवर से ही क्या डस्ट पार्टिकल्स, उम, इकट्ठा होते चले जाते हैं और वही प्लेन बन जाता है। Plains are most useful areas for human habitation. हम सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग कहाँ रहते हैं, इसी एरिया में रहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं, यहाँ पे फार्मिंग अच्छी है, गाड़ियाँ अच्छी चल जाती हैं, सब कुछ अच्छा है, आसान है, इसीलिए हम लैंड पे रहना पसंद करते हैं। In India too the Indo Gangetic plains are the most densely populated region of the country. UP वाला जो एरिया है जहाँ पे गंगा बहती है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन क्यों रहती है, इसीलिए रहती है।
अब लास्ट बात करते हैं लैंडफॉर्म एंड द पीपल. अलग अलग लैंडफॉर्म में अलग अलग तरीके के पीपल रहते हैं। People have been living on the different kinds of landform in different ways. Life is difficult in mountain. बहुत सारे लोग माउंटेन में रहते हैं, उनकी ज़िंदगी अलग है और थोड़ी डिफिकल्ट है। प्लेन्स में रहना बहुत आसान है, ज़िंदगी बहुत बढ़िया है, ठीक है, मज़ेदार है। Can you point out some difference in the ways? Of course हम पता लगा सकते हैं भाई वहाँ के लोग जो है छोटे छोटे घरों में रहते हैं, उनका वो अलग है, ठीक है। तो बस इतना सा ये चैप्टर था, ज़्यादा कुछ है नहीं। इसी के साथ ये चैप्टर को भी हम खत्म कर देते हैं। कुछ अगर कंफ्यूजन रह गया हो तो क्या करना है, कमेंट करना है, वीडियो को लाइक करना है, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye, take care and पढ़ते रहिए।